पालक अक्सर लोगों को नहीं पसंद आता है तो पा, लेकिन पालक बहुत हेल्दी है, पालक खाना बहुत ज़रूरी है। तो आपको भी पसंद नहीं है पालक तो इस तरह से ज़रूर बनाएं, बहुत अच्छा बहुत टेस्टी बनता है। तो एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो मेरे वीडियो देखने से पहले अगर मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर से करें ताकि हमारा हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके, आप वीडियो का एंजॉय कर सकें। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें कढ़ाई चढ़ा दिए हैं। कढ़ाई गर्म हो गया है तो उसमें हम डाल दिए हैं सरसों का तेल, दो चम्मच भर के बड़े चम्मच से। तेल गरम होने के बाद इसमें हम डाल दिए हैं जीरा। जीरा को चटकने देंगे। उसके बाद हम डाल दिए हैं दो तेज़पत्ते और एक लाल मिर्च। तो सबको बढ़िया से हम चटकने देंगे। उसके बाद हम इसमें एक इलायची को मुँह खोलकर डाल दिए हैं। आप किसी भी सब्जी में एक इलायची डाल दीजिए, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दो से तीन लौंग डाल दिए हैं। अब इसमें बारीक कटे हुए ढेर सारे सारे लहसुन डाल दिए हैं। पालक में लहसुन खूब इस्तेमाल कीजिए, बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिए हैं, एक हरी मिर्च काट के डाल दिए हैं। सारे को हम इस तरह से डाल के भून लेंगे। अब देखिए इसके बाद ये भून लेंगे बढ़िया से। और ये भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। तो देखिए इस तरह से डाल के तेल में हम बढ़िया से मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल देंगे हम आलू। तो आलू को छीलकर हम इस तरह से काट कर बढ़िया से धो लिए हैं। अब इसे इसमें डाल के हमें भूनना है। इसे चलाते हुए थोड़ी देर के लिए हमें भून लेना है। भूनता है आलू तब तक हम इधर ये देखिए दस से बारह कली लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा को इस तरह से रफली काट लिए हैं। तीन हरी मिर्च लिए हैं, उसे भी हम रफली काट लिए हैं। अब इसे हम एक एक खलबट्टे में डालकर इसे बढ़िया से हम कूट लेंगे। अगर आप चाहें तो दरदरा सा पेस्ट भी बना सकते हैं मिक्सी जार में रख के। हम इस तरह से कूट लिए हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। इस तरह से डालने से बहुत अच्छा सब्जी का टेस्ट आता है। तो एक एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, पेस्ट नहीं डालिएगा, इस तरह से दरदरा सा कूट कर डालिएगा। अब देखिए आलू हमारा कितना अच्छा से भून गया है। तो अब क्या करेंगे, तो अब इसमें हम डाल देंगे मिर्ची पाउडर, लाल मिर्च पाउडर है, थोड़ी सी भुनी हुई जीरा पाउडर है, थोड़ी सी हम डाल दिए काली मिर्च और काश्मीरी मिर्च का पाउडर डाल के इसे हम थोड़ी देर के लिए भूंजेंगे। हल्दी पाउडर हम पहले ही डाल चुके हैं। अब इसमें हम जो कूट के रखे थे अदरक और लहसुन, हरी मिर्च को इस तरह से डालकर इसे बढ़िया से हमें मिक्स कर लेना है।
तो देखिए इसे चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर, ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं रखना है। ये लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें लगातार चलाते हुए भून लेना है। तो अब क्या करेंगे, अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ एक टमाटर। आप चाहे तो दो, दो भी डाल सकते हैं। अब टमाटर को डाल दिए हैं इसमें। इस समय हम नमक भी डाल देंगे ताकि हमारा टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो आप स्वाद के अनुसार अपने नमक डाल लीजिए और इसे बढ़िया से चलाते हुए मिक्स कर लीजिए। इससे क्या होगा, टमाटर हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो इस समय इसे आप ढककर भून सकते हैं ताकि हमारा आलू भी जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और टमाटर भी। अब इस समय हम डाल दिए हैं गरम मसाला पाउडर। अब इसे भी मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम चलाते हुए इस तरह से हमें बढ़िया से मिक्स करना है और थोड़ी देर के लिए ढककर हमें पकाना है ताकि हमारा आलू और टमाटर जो है सॉफ्ट हो जाए। अब इसे हम ढक देते हैं। अब हम चलते हैं पालक के। तो पालक के इस तरह से हमने धोकर और छान कर रखे हुए थे। अब इसे हमें बारीक से हमें काट लेना है फटाफट से। तो देखिए बारीक हम पालक को काट लिए हैं। अब हम जितना बारीक हो सके बारीक ही काटना है। अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो देखिए ये हमारा सब्जी बढ़िया से भून चुका है, बहुत अच्छा से हमारा तेल छोड़ रहा है। तो समझिए ये हमारा भून चुका है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, पालक कटा हुआ हम इसमें डाल देंगे। इस तरह से फैलाते हुए डाल देना है। और हाँ, पालक में नमक रहता है तो नमक थोड़ा हिसाब से ही डालिएगा। तो इस तरह से फैलाकर डाल देंगे और इसे हमें मिक्स नहीं करना है, बस फैलाकर डाल देना है और ऊपर से कवर कर देना है ताकि पालक में जो भी पानी हो वो बढ़िया से छोड़े, पानी निकल जाए और आलू हमारा सॉफ्ट हो जाए। बिल्कुल हमें सूखी सी सब्जी बनाना है। तो देखिए पाँच से छः मिनट के बाद हम इसे हटा लिए ढक्कन को और इसे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं छोड़ा है क्योंकि इसे हम पहले से धोकर छाने हुए थे। तो अब इस समय डाल देंगे कटी हुई हरा धनिया बारीक ढेर सारे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे हम भी मिक्स कर लेंगे। ये बहुत अच्छा बनता है फ्रेंड, ट्राई कीजिएगा, बहुत मस्त बनता है। अगर एक बार खा लेंगे तो बार बार सोचेंगे कि यही बना के खाऊं। और हाँ फ्रेंड्स, याद दिला देते हैं, अगर आज आज का रेसिपी हमारा कैसा लग रहा है, अगर थोड़ा भी अच्छा है तो प्लीज़ वीडियो का चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर से करें ताकि हमारा हर एक वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और एक प्यारा सा कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें भी पता चले कि हमारे फ्रेंड्स लोग के कैसा हमारा वीडियो लग रहा है। अच्छा हो तो भी, ख़राब है तो भी कमेंट्स कीजिएगा ज़रूर फ्रेंड्स, क्योंकि हमें भी पता चले कि हमारा रेसिपी आप लोगों को कैसा लग रहा है। और हाँ, आप कहाँ से और कौन सा देश से देख रहे हैं वो भी कमेंट्स कीजिएगा ताकि हम जान सकें कि हमारा वीडियो कहाँ कहाँ फैला हुआ है।
तो देखिए बातों बात में हमारा आलू और पालक का सब्ज़ी बनकर हो गया तैयार। गैस को कर देंगे हम बंद अब, क्योंकि हमारा ये बढ़िया से देखिए हो गया है। कितना अच्छा कलर आया है, कितना मस्त, इसमें बहुत ही बढ़िया सा खुशबू आ रहा है, बहुत लाजवाब। अब इस गैस को हम कर दिए हैं बंद। अब चलिए सर्व करके दिखाते हैं। तो देखिए हमारा आलू और पालक की सब्ज़ी कितना मस्त बना है, बहुत बेजोड़ बनता है। ये देखिए कितना अच्छा कलर है, कितना अच्छा खुशबू, इतना तो अच्छा आ रहा है कि कुछ पूछिए ही नहीं, बहुत मस्त आ रहा है। ये लग रहा है जल्दी से खा लें, बहुत मस्त लगता है। ट्राई कीजिएगा और फिर हमें कमेंट्स कीजिएगा कैसा लगा है। तो ट्राई ज़रूर से कीजिएगा, हेल्दी टेस्टी सब है, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा। एक बार ट्राई कर लीजिएगा, फिर कीजिएगा कमेंट्स। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसे ही नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you and take care.